नमस्कार मैं हूँ प्राची राजपूत और आप देख रहें GS News आई ये करते हैं बिहार की 20 बड़ी खवरों के सुरुआत आज पंचायत प्रतिनीदियों और अधिकाडियों से सीधा संबाद करेंगे सियें सुजना सचिव अनुकम कुमार ने बताया कि अनलोग एक में बढ़ती गती वीतियों को देखते हुए बिसेज जागरुकता अवियान चलाया जाएगा बुद्धवार को मुख्य मंतरी सभी पंचायत प्रतिनीदियों नगर विकास के प्रतिनीदियों और जिला प्रशाषन के सभी पताधिकाडियों के साथ संबाद कर लोगों में जागरुकता काडियेक्रम को लेकर जानकाडी देंगे 26 इस्त्रमिक ट्रेंड से आज 10,000 प्रवासी पहुंचेंगे बिहार आज केवल 26 इस्त्रमिक ट्रेंड प्रवासी को लेकर बिहार पहुंच रही है आज आने वाले 26 इस्त्रमिक ट्रेंड में केरल के 2 ट्रेंड से 3300 प्रवासी तमिलनाडू के तीन ट्रैंस से 4950 प्रावासी और पश्चिम बंगाल के एक ट्रैंस से 1650 प्रावासी वापस लोट रहे हैं कठिहार में महानन्दा नदी में डुवाई युबक दो दोस्तों पर लगाया हत्या का आरोप कठिहार जिला के प्राणपूर थाना छेत्र के रोशना ओपी छेत्र अंतरगत महानन्दा नदी के बाबुपूर घाट में 21 वर्षिय युबक मुहमद सलीम अपने दोस्त साथी मुहमद बप्पी एबं मुहमद वशीम के साथ महानन्दा नदी में नहाने के क्रम में डूबन मुहमद सलीम की मौत हो गई बता दे कि यह तीनों माल्द जिला के हड़िश चंद्रपूर थाना छेत्र के तालग्राम हार्ट का निवाशी है आसपास के लोगों ने मिर्तक के शाथी मुहमद बप्पी मुहमद वशीम को पकड़ कर घटना की चानकाडी रोशना ओपी पु कैसे मिले इसके लिए सरकार एक्षन प्लान तयार कर रही है अब तक 11 लाक मजदूरों की स्किल मैपिंग कराई जा चुकी है पाड़ी वारिक बिवाद में मा बेटी ने खाया जहर बेटी की मौत मा की हालत गंभीर नीजी नर्सिंग होम में चल रहा है इलाज या घटना ल की बीजेपी वार्च्वल रैली करके चुनाव की भूख मिटा रही है और हम मजदूरों की भूख मिटाएंगे सरकार वार्च्वल रैली के ढूंग से जमीन की एक्च्वल सच्चाई को छिपाना चाहती है IPC जोगवणी सीमा के रास्ते नेपाल से अब तक 960 भारतिय लोटे श्वादेश ICP जोगवणी भारत नेपाल सीमा के रास्ते भारत और नेपाल के लोगों को उनके देश भेजा जा रहा है इस क्रम में सुमबार तक 960 भारतिय जोगवणी के रास तेज भारत आये और 990 बिर्यानबे नेपाली नागडिकों को नेपाल भेजा गया मोतिहारी इड़ चिमनी के मुनसी को बाइक सवार अपड़ाधियोंने माड़ी गोली गंबीर हालत में मुनसी विरेंदर सिंग मोतिहारी रेफर मधुण के क्रिस्म नगड में हैं वहीं मौके पर पहुची मधुण थाना पुलीस सिवड की और भागे अपड़ाधी बाहर से आने वाले लोग अब कॉरंटीन सेंटरों में नहीं रहेंगे सरकार की योजना 15 जून से सभी कॉरंटीन सेंटरों को बंद कर देनी की है इस वीच हालां की डोर तूर डोर स्क्रीनिंग जाड़ी रहेगी और रेलवे स्टेशनों पर मेडिकल कैम्प काडियरत रहेंगे वापस लोड़े मजदूरों का बैंक खाता जल्द खुलवानी की सीम ने दिया निर्देश मुख्यमंतरी निर्दी स्क्वार ने मंगलवार को मुख्य सचीब एवं अन्य वड़िये अधिकाडियों के साथ उच्छे अस्तरिय समिक्छा बैठक की इस दोड़ान उन्होंने अधिकाडियों को प्रवासी मजदूरों के लिए बैंक खाता से लेकर कई आवश्यक निर्देश दिये डीजीपी गुपतेशोर पांडे बीएमपी कॉरेंटाइन सेंटर पहुझे जहां जवानों का हाल चाल जाना बीएमपी 14 में 46 जवान कोडोना पॉजेटिब पाए गए जिसमें से 15 जवान ठीक होकर वापस घर जा चुके हैं